और मेरे देश के नौजवानों, कैसे हो आप सब? तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ऐसी पांच बाइक्स के बारे में जो आपको टू लाख या फिर कह सकते हैं 2.3 Lakhs में इंडियन मार्केट में ON-ROAD अवेलेबल हो जाती है। तो पहले नंबर पर आती है बजाज पल्सर आर एस टू हंड्रेड। दोस्तों, R S two hundred Indian market में काफ़ी टाइम से चल रही है, लेकिन अगर बात करें इस बाइक की कंप्लेंट्स को लेकर तो इसमें आपको ना के बराबर कंप्लेन मिलती है, क्योंकि ये बाइक काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रही है और लोगों का रिस्पॉन्स भी इस बाइक को लेकर काफ़ी बढ़िया है। दोस्तों, लुक्स की बात करें तो इसमें आपको बहुत ही ज़बरदस्त लुक देखने को मिल जाता है। काफ़ी स्पोर्टी और मस्कुलर लुक ये अपनी बाइक को देती है और इसमें आपको एरोडायनेमिकली डिज़ाइन देखने को मिलता है। तो ये हवा को भी काटते हुए आराम से निकलती है और आपको टॉप स्पीड भी अच्छा खासा गेन हो जाता है। दोस्तों, अगर बात करें इस बाइक की राइडिंग पोस्चर की या फिर कहें कंफर्ट की, तो इसमें आपको स्ट्रेट राइडिंग पोस्चर देखने को मिलता है। तो अगर आप लॉन्ग टूर भी करते हो तो आपको शोल्डर पेन या फिर बैक पेन जैसी प्रॉब्लम नहीं आएगी और सीट की कुशनिंग भी काफ़ी बढ़िया है। तो दोस्तों, अगर आपको एक कंफर्ट वाली बाइक चाहिए तो आर एस टू हंड्रेड आपके लिए बेस्ट रहेगी। अब दोस्तों, अगर बात करें फीचर की तो इसमें आपको एक ही फीचर देखने को मिलता है, वो है डुअल चैनल एबीएस का, और ये फीचर आजकल हर बाइक में मैंडेटरी हो गया है। हालांकि इसमें आपको स्लीपर क्लच जैसा फीचर देना चाहिए था या फिर कुछ राइडिंग मोड्स या फिर इसमें आपको digital instrument console add up करना चाहिए था, लेकिन इस मामले में ये बाइक डाउन हो जाती है क्योंकि इसमें आपको सिर्फ एक ही बेस्ट फीचर देखने को मिलता है, वो है इसका डुअल चैनल एबीएस। तो इस चीज़ में ये बाइक थोड़ी मार खा जाती है। अब दोस्तों बात करें इस बाइक के प्राइस की, तो इसका जो ON-ROAD प्राइस है वो है one lakh seventy nine thousand on road Delhi. तो इस प्राइस सेगमेंट में आपको आर एस टू हंड्रेड अवेलेबल हो जाती है। पीछे का टायर आपको 130 सेक्शन का मिलता है और सामने आपको 100 सेक्शन का टायर देखने को मिलता है और टायर में भी आपको अच्छी खासी ग्रिप देखने को मिल जाती है। दोस्तों, परफॉर्मेंस के मामले में ये बाइक काफ़ी ए वन है और अगर बात करें इसके माइलेज की तो आप इससे अराउंड 30 टू 35 के एम पी एल तक का माइलेज गेन कर सकते हो, जो कि एक 200 सीसी की बाइक के हिसाब से ठीक है। बाकी आप कमेंट बॉक्स पर बताओ कि आप बजाज पल्सर आर एस टू हंड्रेड को लेना पसंद करोगे कि नहीं। नंबर टू पर आती है T V S Apache R T R two hundred four V. दोस्तों, मैंने एन एस दो सौ को ना लेकर इस बाइक को इसलिए चूज़ किया है क्योंकि अगर आपको सिर्फ पावर चाहिए और लुक्स चाहिए तो फिर आप एन एस दो सौ की तरफ जा सकते हो, लेकिन अगर आपको फीचर्स, अच्छा खासा लुक्स और पावर आपके लिए उतना मैटर नहीं करता है तो फिर आपके लिए टू हंड्रेड फोर वी बेस्ट रहने वाली और ये हंड्रेड परसेंट आपके लिए परफेक्ट रहने वाली है। दोस्तों, बात करें इसके फीचर्स की तो इसमें आपको ढेर सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। पहला, इसमें आपको स्लीपर क्लच देखने को मिलता है जो आपको इस सेगमेंट की बाइक में बहुत ही कम देखने को मिलेगा और इतने कम प्राइस में आपको और दूसरी बाइक स्लीपर क्लच अफोर्ड नहीं कराएगी। दूसरा, इसमें आपको जी टी टी टेक्नोलॉजी देखने को मिलती है, मतलब ग्लाइड थ्रू टेक्नोलॉजी। ये मेनली ट्रैफिक में आपको काम आएगी। बाकी इसमें आपको तीन मोड्स भी ऐड किए गए हैं, जैसे स्पोर्ट मोड हो गया, रेन मोड, अर्बन मोड। तो इन मोड्स के साथ ये बाइक आपको अवेलेबल अब होने वाली है। और आप जिस भी मोड पर बाइक को राइड करोगे तो उस हिसाब से इंजन में ट्यूनिंग होगी और आपको पावर आउटफिट में डिफरेंस देखने को मिलेगा। बाकी दोस्तों, इसमें आपको पेटल डिस्क ब्रेक देखने को मिलते हैं, जिनका heat distribution round disc brake के मुकाबले काफ़ी बढ़िया होता है। और इस बाइक में आपको सिंगल चैनल एबीएस और डुअल चैनल एबीएस का ऑप्शन अवेलेबल हो जाता है। दोस्तों, लुक्स की बात करें तो इस बाइक में आपको बहुत ही शानदार लुक देखने को मिलता है और इस बार इसके ग्राफिक्स में भी काफ़ी बढ़िया चेंजेस किए हैं। तो ओवरऑल देखने में भी ये बाइक काफ़ी सुंदर लगती है। सामने आपको ऑल एलईडी हेडलाइट्स का सेटअप देखने को मिलता है, जिसकी विजिबिलिटी अब पहले के मुकाबले बहुत ही ज़्यादा इंप्रूव हो गई है। पीछे आपको एलईडी टेल लाइट देखने को मिलेगी और इंडिकेटर्स इसमें आपको बल्ब इंडिकेटर देखने को मिलेंगे और इसमें आपको 20 पीएस की पावर देखने को मिलेगी और आपको 70 न्यूटन मीटर का टॉर्क देखने को मिलेगा। हालाँकि पावर चेंज होती रहेगी, अगर आप किसी रेन मोड पर ड्राइव करते हो तो फिर पावर कुछ और रहेगी और अगर आप स्पोर्ट मोड पर राइड करते हो तो पावर इसकी टॉप ऑफ द लाइन रहेगी। दोस्तों, बात करें इसके सस्पेंशन की तो सामने आपको टेलीस्कोपिक देखने को मिलेगा और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन देखने को मिलेगा। डिस्प्ले की बात करें तो अब इसमें आपको ऑल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल देखने को मिलता है, जिसमें अब आपको ब्लूटूथ की कनेक्टिविटी जैसा फीचर भी देखने को मिलेगा। तो फीचर्स तो इस बाइक में आपको भर भर के मिल जाते हैं। अब अगर इसकी प्राइस के बारे में बात किया जाए तो इसमें आपको दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं। पहला सिंगल चैनल एबीएस जिसका प्राइस है one lakh forty seven thousand on road Delhi और दूसरा डुअल चैनल एबीएस उसका प्राइस है one lakh fifty two thousand on road Delhi. तो ये दो वेरिएंट में आपको बाइक अवेलेबल होगी। हालाँकि दोस्तों, अगर आपका बजट इतने तक है तो फिर मैं कंफर्म कहूँगा कि ये बाइक आपके लिए परफेक्ट रहेगी, क्योंकि इसमें आपको प्राइस के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा फीचर्स मिल जाते हैं और इसमें आपको कंफर्ट भी अच्छा खासा देखने को मिल जाता है। नंबर थ्री पर आती है Yamaha R one five version three. दोस्तों, इस बाइक की जितनी तारीफ करें उतना कम है, क्योंकि ये डेढ़ सौ सीसी की होकर सीधा सीधा 200 सीसी की बाइक्स को टक्कर देती है। अगर इसके ओवरऑल लुक्स को देखा जाए तो ये अपनी बाइक को बहुत ही शार्प और मस्कुलर लुक देती है और आप इस बाइक को किसी भी एंगल से देख लीजिए, आपको सभी एंगल से ये बाइक पसंद आ जाएगी। दोस्तों, डिज़ाइन लैंग्वेज की बात करें तो मस्कुलर डिज़ाइन आपको इस बाइक में देखने को मिलता है और ये काफ़ी हद तक एरोडायनेमिकली डिज़ाइन है, तो ये हवा को भी काटते हुए आराम से निकलती है और आपको अच्छी टॉप स्पीड गेन हो जाती है। दोस्तों, फ्रंट से बात करें तो फ्रंट में आपको ऑल एलईडी हेडलाइट का सेटअप देखने को मिलता है। हालाँकि मुझे इसमें एक कंप्लेन है, इसकी जो नाइट विजिबिलिटी है वो अप टू द मार्क नहीं है, मतलब ज़्यादा बेटर नहीं है। तो हो सकता है कि यामाहा आने वाले वेरिएंट में इस चीज़ को इंप्रूव करेगा। पीछे आपको एलईडी टेललाइट मिलेगी और इंडिकेटर्स इसमें आपको बल्ब इंडिकेटर देखने को मिलेंगे। इंस्ट्रूमेंट कंसोल की बात करें तो इसमें आपको ऑल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल देखने को मिलता है, जिसमें आपको gear position indicator, tachometer, odometer जैसे सारे फीचर देखने को मिल जाएँगे। दोस्तों, राइडिंग पोस्चर की बात करें और कंफर्ट की बात करें तो इसका जो राइडिंग पोस्चर वो कुछ ज़्यादा ही एग्रेसिव है, तो जो राइडर उसको लीन होकर राइड करना पड़ता है। तो अगर आप सिटी टूर के लिए ये बाइक ले रहे हो तो फिर ये बाइक आपके लिए बेस्ट रहेगी, लेकिन अगर आपको लॉन्ग टूर के लिए बाइक चाहिए तो उसके लिए आर एस टू हंड्रेड आपके लिए बेस्ट रहेगी। दोस्तों, बात करें सीट कंफर्ट की तो इसमें आपको बहुत ही बढ़िया सीट कंफर्ट देखने को मिल जाता है। अब अगर बात करें इसके फीचर्स की तो इसमें आपको स्लीपर क्लच देखने को मिल जाता है। यामाहा की वेरिएबल वेल्व एक्चुएशन टेक्नोलॉजी इसमें आपको देखने को मिलती है, जो छः से सात हज़ार आरपीएम के बाद ओपन होती है, जिसके कारण बाइक को एक पुशअप मिलता है और ये अच्छी खासी टॉप स्पीड गेन करती है। और इसमें आपको डुअल चैनल एबीएस देखने को मिलेगा। फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन देखने को मिलेगा। दोस्तों, बात करें इसकी प्राइस की तो इसका जो ON-ROAD प्राइस है वो है one lakh eighty thousand on road Delhi. तो इस प्राइस में ये बाइक अवेलेबल होती है। माइलेज की बात करें तो इस बाइक से आप अराउंड 40 टू 45 के तक का माइलेज गेन कर सकते हो, जो कि आज के टाइम में काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि सौ रुपये पेट्रोल हो गया है और सौ रुपये में अगर ये बाइक चालीस किलोमीटर चलती है तो फिर ये काफ़ी बढ़िया एवरेज देती है। तो अगर आपका बजट इतने तक है तो फिर ये बाइक आपके लिए काफ़ी बढ़िया रहेगी। नंबर फोर पर आती है K T M R C two hundred. दोस्तों आर सी टू हंड्रेड मेनली उन लोगों के लिए मैटर करती है जिनको लुक्स और पावर दोनों चाहिए, और ये बाइक उन लोगों के लिए भी परफेक्ट होती है जिनको बढ़िया रेसिंग एक्सपीरियंस चाहिए, क्योंकि अगर आपको एक परफेक्ट रेसिंग एक्सपीरियंस चाहिए तो फिर के टी एम की बाइक आपके लिए परफेक्ट रहेगी। आप ड्यूक सीरीज़ ले लो या फिर आप आर सी सीरीज़ ले लो, दोनों ही वेरिएंट में आपको बढ़िया रेसिंग एक्सपीरियंस देखने को मिल जाता है। दोस्तों, इस बाइक के ओवरऑल लुक्स की बात करें तो ये अपनी बाइक को काफ़ी शार्प और मस्कुलर लुक देती है, और आप इस बाइक को किसी भी एंगल से देख लो, आपको सभी एंगल से ये बाइक देखने में काफ़ी ज़्यादा धांसू लगेगी। तो सामने आपको ट्विन प्रोजेक्टर हेडलैम्प देखने को मिलता है, इसमें आपको D R L, L E D tail light और एल ई डी इंडिकेटर भी देखने को मिल जाता है, क्योंकि के टी एम क्वालिटी को लेकर कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता है। दोस्तों, इंस्ट्रूमेंट कंसोल की बात करें तो इसमें आपको ऑल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको real time mileage, speedometer, odometer, gear shift indicator, ये सब कुछ इसमें आपको देखने को मिल जाता है। और भी तरह तरह के फीचर्स आपको इसके इंस्ट्रूमेंट कंसोल में अवेलेबल हो जाता है। दोस्तों, बात करें इसके कंफर्ट और राइडिंग पोस्चर की, तो इसकी जो सीट है इसमें आपको स्प्लिट सीट देखने को मिलती है। हालांकि जो पिलियन सीट है वो उतनी ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं है, लेकिन अपकमिंग आर सी टू हंड्रेड में पीछे आपको अच्छा खासा पिलियन कंफर्ट देखने को मिलेगा। दोस्तों, राइडिंग पोस्चर की बात करें तो उसका जो राइडिंग पोस्चर वो कुछ ज़्यादा ही एग्रेसिव है, राइडर को लीन होकर राइड करना पड़ता है, इसलिए अगर आप सिटी के लिए ये बाइक लेते हो तो फिर ये आपके लिए परफेक्ट है, लेकिन लॉन्ग टूर के लिए ये बाइक आपके लिए बिल्कुल परफेक्ट नहीं है। सामने आपको यू एस डी फोक सस्पेंशन देखने को मिलेगा और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन देखने को मिलेगा। दोस्तों, बात करें इस बाइक के ON-ROAD प्राइस की, तो इसका जो ON-ROAD प्राइस है वो है two lakh thirty thousand on road Delhi. अगर आपका बजट दो लाख तीस हज़ार तक है तो फिर ये बाइक आपके लिए परफेक्ट रहेगी। फिफ्थ नंबर पर आती है Yamaha F Z S version three. दोस्तों, मैं R T R one sixty four V की तरफ भी जा सकता था या फिर मैं जिक्सर वन फिफ्टी की तरफ भी जा सकता था, लेकिन मैं इस बाइक की तरफ ही इसलिए आया हूँ क्योंकि अगर आप इंजन रिफाइनमेंट और रिलायबिलिटी को देखो और अगर आपका बजट कम है तो फिर इस बाइक के आगे आपको कोई भी और दूसरी बाइक नहीं देखनी चाहिए, क्योंकि इंजन रिफाइनमेंट और प्राइस से कंपेयर करें तो ये और दूसरी बाइक के मुकाबले दो कदम आगे है। दोस्तों, बात करें इसके लुक्स की, तो लुक्स उतना ज़्यादा अच्छा नहीं है, लेकिन आपको बढ़िया लुक इस बाइक में देखने को मिल जाता है। फीचर्स की बात करें तो सिंगल चैनल एबीएस में आपको ये बाइक देखने को मिलती है और डुअल डिस्क आपको देखने को मिल जाएगा। दोस्तों, इसके डिस्प्ले में आपको स्मार्टफोन कनेक्टिविटी जैसा फीचर देखने को मिलता है, जिसमें आप लॉक जैसा फीचर भी यूज़ कर सकते हो और इसमें आप हज़ार्ड लाइट का भी ऑप्शन यूज़ कर सकते हो। तो ये फीचर इस बाइक में काफ़ी अच्छा एडअप किया गया है। और अगर कलर्स की बात करें तो कलर भी इस बाइक में आपको बहुत ही बढ़िया देखने को मिल जाता है। दोस्तों, अगर बात करें सस्पेंशन की तो सामने आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन देखने को मिलता है और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन देखने को मिलता है। और जो पीछे का टायर वो काफ़ी मोटा आपको 140 सेक्शन का देखने को मिलता है, तो पीछे आपको ग्रिप भी अच्छी खासी देखने को मिल जाती है। राइडिंग पॉस्चर की बात करें तो इसमें आपको सिंगल पीस की सीट देखने को मिलती है, मतलब यूनिबॉडी सिंगल सीट देखने को मिलती है, तो उसका कंफर्ट लेवल भी बढ़िया है। और इसका जो राइडिंग पॉस्चर है वो भी अपराइट है, तो आपको लॉन्ग टूर करने में भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। दोस्तों, अब बात करें इसके प्राइस की तो इसमें आपको तीन वेरिएंट देखने को मिलते हैं, लेकिन अगर स्टैंडर्ड वेरिएंट की बात करें तो उसका जो ON-ROAD प्राइस है वो है one lakh nineteen thousand on road Delhi. तो इस प्राइस सेगमेंट में अगर आपको ये फीचर वाली बाइक मिलती है तो फिर ये आपके लिए गारंटी वर्थ फॉर मनी रहेगी। और अगर आप टॉप ऑफ द वेरिएंट लेते हो, अगर आप डार्क नाइट वाला एडिशन लेते हो तो उसका जो प्राइस जाएगा कम से कम one lakh twenty seven thousand on road Delhi. तो इस प्राइस सेगमेंट में आपको ये बाइक अवेलेबल हो जाती है। तो उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करो, शेयर करो, और अगर आप चैनल पर नए आए हो तो उसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही वीडियोस लाता रहता हूँ। और आपको मेरा यहाँ पर यूज़र नेम शो हो रहा होगा इंस्टाग्राम का, तो जाओ मुझे वहाँ जाके फॉलो करो, मैं वहाँ पिक्स डालता रहता हूँ। और अगर आपको वहाँ कुछ डाउट है तो आप मुझे डीएम कर सकते हो। अभी के लिए thanks, till then wait for my new upcoming videos.